Hi guys welcome to our YouTube channel The Real Investment. NGL Fine Chemical stock के अंदर ज़बरदस्त हमें रैली देखने को मिली और स्टॉक का मोमेंटम स्टार्टिंग से ही यहाँ पर अप ट्रेंड वाला देखने को मिला और इस बीच स्टॉक के अंदर यहाँ पर हमें फाइव परसेंटेज का अपर सर्किट लगते हुए भी हमें देखने को मिला। तो इस बीच स्टॉक के अंदर क्या स्ट्रेटेजी आपको अपनानी चाहिए, चलिए इस बारे में बात कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक का मोमेंटम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि अपर सर्किट की प्रोसेस थी वो यहाँ से स्टार्ट होते हुए हमें देखने को मिली और क्लोजिंग मोमेंटम तक स्टॉक का ऐसा ही मोमेंटम हमें देखने को मिला और स्टॉक यहाँ पर अपर सर्किट कंटिन्यू करते हुए हमें देखने को मिला। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो फाइव परसेंटेज तक का अपर सर्किट यहाँ पर हमें जो देखने को मिल रहा है, ये जब तक नहीं टूटेगा तब तक स्टॉक के अंदर कोई बिकवाली करने के लिए तैयार नहीं हो जाता। और जब एंजल फाइन केमिकल स्टॉक के अंदर ये अपर सर्किट टूटेगा, स्टॉक के अंदर एक करेक्शन तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि आप स्टॉक यहाँ पर एक अपर सर्किट के मोमेंटम पे तो कोई भी यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक करने के बारे में ज़रूर सोचेगा। अब ये बात हो गई अपर सर्किट के बारे में। नेक्स्ट लेयर पर एंजल फाइन केमिकल में आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको यहाँ पर वन मंथ का परफॉर्मेंस दिखा रही हूँ तो फोर्थ नवंबर से लेकर फिफ्टीन नवंबर तक स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई और स्टॉक देख स्टॉक देख सकते हैं एक पीक पॉइंट से काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर हमें टूटते हुए देखने को मिला। और अब यहाँ पर स्टॉक के अंदर ये जो उभरती हुई सिचुएशन हमें देखने को मिल रही है, ये आज ही के दिन देखने को मिला और इसी के चलते स्टॉक के अंदर फाइव परसेंटेज तक का अपर सर्किट हमें देखने को मिला। अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी यहाँ पर सिर्फ दो ही लोगों की यहाँ पर होल्डिंग देखने मिलती है, एक तो प्रमोटर्स और दूसरे पब्लिक। प्रमोटर्स के पास यहाँ पर मैक्सिमम स्टेक कवर कवर कर रखा हुआ है जो कि seventy three point eighty one percentage तक का देखने मिलता है और जहाँ तक पब्लिक की बात की जाए तो उनके पास twenty six point nineteen percentage तक का स्टेक देखने को मिलता है। अब यहाँ पर और एक एक बात यहाँ पर ख्याल देने वाली है जो कि कंपनी यहाँ पर रेड फ्लैग देखने को मिलता है। कंपनी एएसएम लिस्ट के अंदर देखने को मिल रही है, जिसके चलते सेबी के अंडर ये कंपनी है। तो यहाँ पर जब तक कंपनी को सेबी यहाँ पर पूरी तरीके से वेरीफाई नहीं कर लेती तब तक ये स्टॉक एएसएम लिस्ट में हमें देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट में थोड़ा सा यहाँ पर एक अलर्ट सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट होते हुए देखने मिल रही है। एंट्री पॉइंट बेस्ट माना जा रहा है लेकिन एंट्री नहीं लेनी चाहिए। नेक्स्ट लेवल पर रिटर्न एफडी से ज़्यादा जनरेट करता है। करंट प्राइस यहाँ पर मोर देखने को मिल रही है इंट्रिंसिक वैल्यू से। अगर इसका फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे तो काफ़ी ज़बरदस्त लेवल का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। 2021 में स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर हिटअप देखने को मिला, जंप देखने को मिली, चाहे वो रेवेन्यू के अंदर हो या फिर प्रॉफिट के अंदर हो, काफ़ी अच्छी यहाँ पर स्टॉक में ग्रोथ हमें देखने मिल रही है। अब एक बार फंडामेंटल पॉइंट्स भी स्टॉक के बारे में जान लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी के ऊपर कर्जा देखने को मिल रहा है जो कि twenty eight point twenty three crore rupees का देखने मिलता है। कंपनी के पास कैश भी यहाँ पर अवेलेबल है लेकिन three point zero seven crore rupees का देखने मिलता है। नेक्स्ट लेयर पर आपको बताना चाहूँगी कंपनी का आरओई और आरओसी यहाँ पर ठीक ठाक देखने मिलता है। कंपनी का P twenty four point eighty one का देखने मिल रहा है। प्रमोटर्स के पास मैक्सिमम स्टेक यहाँ पर कवर अप कर कर रखा हुआ है।
लेकिन जो मेन सिचुएशन होती है स्टॉक के अंदर, यानी कि सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ, वो यहाँ पर हमें नेगेटिव देखने को मिल रही है। तो ये एक यहाँ पर फंडामेंटली थोड़ा सा एक गुड स्टॉक माना जा रहा है, ना कि बहुत ही अच्छा स्टॉक है ऐसा। तो यहाँ पर ये बातें हमें देखने को मिली NGL Fine Chemical स्टॉक के रिलेटेड। तो I hope so NGL Fine Chemical stock के रिलेटेड आप सारी बातें समझ चुके होंगे और आप एक राइट डिसीजन लेंगे NGL Fine Chemical स्टॉक के related. So thank you so much.